नमस्कार, Taruna Publications में आप सभी का स्वागत है। आज की लाइव क्लास में हम पढ़ने वाले हैं February current affairs 2020 capsule part two. Part first जो था वो हमने हमारी पिछली क्लास में पढ़ लिया था। अगर अभी तक आपने वो क्लास नहीं देखी है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वो क्लास आप ज़रूर देखना। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक क्लास से कनेक्ट नहीं हुए हैं, जल्दी से क्लास से कनेक्ट हो जाइए। और साथ साथ में आपको भी अगर सही आंसर पता होता है तो उसका आंसर देते जाइए कमेंट बॉक्स में। ओके, स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस। देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक हमने हमारी पिछली क्लास में कवर कर लिए थे। आज हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से स्टार्ट। चलिए, इनमें से किस भारतीय मूल के व्यक्ति को यूके का वित्त सचिव यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, होशियार जेबारी, महसूस करबासियन, ऋषि सुनक, मुल्यानी इंद्रावती। तो इसमें ऋषि सुनक सही ऑप्शन है आपका। यूके के वित्त सचिव के रूप में इनको चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, यस भारतीय अवार्ड का संबंध किस राज्य से या केंद्र शासित प्रदेश से है? यहाँ पे या लगा लेना या श्लेष लगा लेना। ओके, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से है यस भारतीय अवार्ड का संबंध, बताइए। ऑप्शंस दे रखे हैं दिल्ली, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। तो इसमें सही ऑप्शन होगा आपका डी, उत्तर प्रदेश। अभी जो यश भारती अवार्ड है इसकी थोड़ी जानकारी भी आपको होनी चाहिए, तो इसकी थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। ये उत्तर प्रदेश का सर्वोच्च पुरस्कार है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने यश भारती पुरस्कार के स्थान पर राज्य संस्कृति पुरस्कार शुरू करने का निर्णय लिया है। ठीक है, ये पुरस्कार संगीत, कला, नृत्य और शिल्प, शिल्प भी लिख लें यहाँ पे, शिल्प आदि के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो ये इससे जुड़ी हुई कुछ बातें भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड की घोषणा की गई जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे दिया गया? तो इसमें सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन सी, रणवीर सिंह को ये अवार्ड दिया गया था। अब इससे जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी हम देख लेते हैं।
देखिए, पैंसठवें जो फिल्म फेयर अवार्ड्स थे 2020 में हुए थे, इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड गली बॉय को दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड रणवीर सिंह को दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड आलिया भट्ट को दिया गया है और जो बेस्ट डायरेक्टर हैं उसका अवार्ड जोया अख्तर को दिया गया है गली बॉय मूवी के लिए। याद रख लेंगे ये बातें आप। ओके, देखिए अब एक इम्पोर्टेंट बात और है जो आपको इसमें याद रखनी है। जो गली बॉय मूवी है उसने तेरह अवार्ड अपने नाम किए हैं, थर्टीन, तेरह अवार्ड अपने नाम किए हैं। इस फिल्म को तेरह श्रेणियों में नामित किया गया था। इससे पहले जो ब्लैक फिल्म थी, रानी मुखर्जी और अमिताभ बच्चन के द्वारा अभिनीत फिल्म ब्लैक, उसको ग्यारह अवार्ड मिले थे और उसके बाद अब गली बॉय को तेरह अवार्ड मिले हैं। तो ये बात आपको थोड़ी ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे दिया गया है? अभी मैंने बताया है आलिया भट्ट को दिया गया है, तो सी ऑप्शन सही है। आप भी अपने आंसर्स जो हैं वो साथ साथ कमेंट करते जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है? अभी बताया है मैंने ये क्वेश्चन, गली बॉय को ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाडु नेडी योजना इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। नाडु नेडी योजना हाल ही में किस राज्य सरकार ने लॉन्च की है? तो जो आंध्र प्रदेश की राज्य सरकार है उसने नाडु नेडी योजना लॉन्च की है। क्या खास बात है इस योजना की, वो भी आपको पता होनी चाहिए। तो देखिए, अस्पतालों के आधुनिकीकरण के लिए, अस्पतालों के आधुनिकीकरण के लिए आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगमोहन रेड्डी, इन्होंने हाल ही में नाडु नेडी योजना लॉन्च करी है। तीन सालों का सरकारी अस्पतालों का आधुनिकीकरण किया जाएगा। सिर्फ तीन साल में जो सरकारी अस्पताल है उनका आधुनिकीकरण किया जाएगा इस योजना के तहत। ये वो योजना है, वो उसकी खास बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब भारत की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा किस राज्य में शुरू की गई है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है। तो जो महाराष्ट्र राज्य है उसमें इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस योजना जो है वो शुरू की गई है। क्या खास बात थी इसकी कि एक बार चार्ज करने पर 300 किलोमीटर की दूरी ये बस तय कर सकती है। मुंबई और पुणे के बीच में पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक सेवा जो है वो शुरू की गई है। याद रखना है ये भी आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Soil health card scheme Bharat सरकार ने किस वर्ष शुरू की है? तो 2015, 2015 में भारत सरकार ने ये स्कीम जो है वो शुरू। तो इससे इम्पोर्टेंट जो जुड़ी हुई बातें हैं वो भी आपको पता होनी चाहिए, तो वो बातें भी देख लीजिए और नोट कर लीजिए साथ साथ में। हाल ही में 19 फरवरी को सोइल हेल्थ कार्ड दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है। 19 फरवरी 2015 को जो मिट्टी की उपजाऊता है उसको पता लगाने के लिए ये स्कीम भारत सरकार के द्वारा शुरू की गई थी, जिससे कि किसानों को खेत में कितना फर्टिलाइज़र उर्वरक डालना है इसका पता लगाया जा सके। ठीक है, तो ये बातें भी आप इसमें नोट कर लें साथ साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। हाल ही में किसे अफगानिस्तान का राष्ट्रपति चुना गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, इसमें सही option option number C Ashraf Ghani जो है उनको अफगानिस्तान का राष्ट्रपति चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसे हाल ही में गठित राम मंदिर निर्माण समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इसमें ऑप्शंस आपको दिए हैं, तो ऑप्शन नंबर जो बी है नृपेंद्र मिश्रा, नृपेंद्र मिश्रा जी को जो राम मंदिर निर्माण की समिति है उसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इसमें एक इम्पोर्टेंट बात और है, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि राम मंदिर ट्रस्ट का जो अध्यक्ष है वो कौन है? तो वो है नृत्य गोपाल दास। नृत्य गोपाल दास तो राम मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं और जो समिति है राम मंदिर निर्माण की उसके अध्यक्ष हैं नृपेंद्र मिश्रा। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको, दोनों नोट कर लीजिए साथ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हाल ही में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2020 का आयोजन कहाँ पे किया गया? जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप है उसका आयोजन, तो वो आयोजन भारत में किया गया था। ऑप्शन नंबर डी सही है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट लगा लीजिए इस पे। अब इससे जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, वो बातें भी आप देख लीजिए। देखिए जो 18 से 23 फरवरी है, 18 से 23 फरवरी जो थी उसको इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया। कहाँ पे किया गया? नई दिल्ली में किया गया। ये भी नोट कर लीजिए आप साथ साथ में। नई दिल्ली यानी कि भारत में ये आयोजन किया गया। कब किया गया? 18 से 23 फरवरी के मध्य किया गया। क्या नाम है इस चैंपियनशिप का? तो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप है जिसका आयोजन 2020 में हुआ है। इसमें रैंक की बात करते हैं, रैंक की बात करते हैं तो देखो जो फर्स्ट रैंक है इसकी, फर्स्ट रैंक किसको मिली है? फर्स्ट रैंक मिली है जापान को। फर्स्ट रैंक मिली है जापान को। सेकंड रैंक की बात करते हैं तो सेकंड रैंक जो है वो मिली है इसमें ईरान को। साथ साथ में नोट करते जाएं आप। और जो थर्ड रैंक है वो मिली है इंडिया को, यानी कि भारत को।
अब बात करते हैं इनके मेडल्स की। तो जो जापान है, जापान ने आठ गोल्ड मेडल जीते हैं, चार सिल्वर मेडल जीते हैं और चार ही ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। तो कुल मिलाकर जो जापान है उसने मेडल कितने जीते हैं? सोलह मेडल जापान ने जीते हैं। अब बात करते हैं ईरान की। तो ईरान ने सात गोल्ड मेडल जीते हैं, तीन सिल्वर मेडल जीते हैं और सात जो है वो ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। मतलब कुल मिलाकर सत्रह मेडल जो है वो ईरान ने जीते हैं। इसके बाद बात करते हैं हमारे देश भारत की। तो इंडिया ने पाँच तो गोल्ड मेडल जीते हैं, इसके अलावा छः इंडिया ने सिल्वर मेडल जीते और नौ जो हैं वो नौ ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। तो कुल मिलाकर बीस मेडल, यानी सबसे ज़्यादा मेडल इस कुश्ती जो चैंपियनशिप थी उसमें इंडिया ने जीते हैं, बीस मेडल जीते हैं इंडिया ने। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, आप याद रख लेंगे। और इंडिया का स्थान कौन सा है? तो स्थान है इंडिया का तीस एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में। ये बातें आपको नोट कर लेनी है, ठीक है। अब देखो बात करते हैं कुछ, ये क्वेश्चन भी बन के आ सकता है आपके सामने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं बता दे रही हूँ। जो पुरुषों के सत्तावन के जी भार वर्ग है, सत्तावन के जी का भार वर्ग नोट कर लीजिए, उसमें रवि कुमार दहिया, रवि कुमार जो दहिया हैं उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। तो ये भी आप याद कर लें, दोबारा मैं नाम बता रही हूँ, रवि कुमार दहिया, ठीक है, सत्तावन के जी भार वर्ग में। और महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में जो अड़सठ के जी भार वर्ग है, अड़सठ के जी भार वर्ग है, उसमें दिव्या काकरन, दिव्या काकरन ने गोल्ड मेडल जीता है। कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। तो ये बात भी आपको नोट कर लेनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब हम एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2020 में भारत का पदक तालिका में कौन सा स्थान है? तो अभी अभी मैंने बताया कि भारत का तीसरा स्थान है। पहला स्थान किसका था? जापान का। याद याद है ना आपको? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिव्या काकरन ने किस भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता, गोल्ड मेडल जीता है? अभी अभी मैंने आपको नोट करवाया है, अड़सठ के जी भार वर्ग में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और जो रवि कुमार दहिया हैं भारत के, उन्होंने पुरुष में सत्तावन के जी भार वर्ग जो है उसमें गोल्ड मेडल जीता है, फिफ्टी सेवन के जी। ओके, तो दोनों चीज़ें आपको ये पता होनी चाहिए। क्वेश्चन किसी भी टाइप से आए तो आप साथ साथ में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता रही हूँ वो नोट करते जाना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन इन्हीं में से आएगा।
इनमें से किस राज्य ने 20 फरवरी को अपना राज्य स्थापना दिवस मनाया? तो मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, ये दोनों ऐसे राज्य हैं, इन्होंने 20 फरवरी को अपना राज्य स्थापना दिवस बनाया है। तो दोनों सही हैं, इसका क्या मतलब हुआ? दोनों सही हैं तो ए और बी, सी ऑप्शन यहाँ पे हमारा करेक्ट होगा। सी ऑप्शन हमारे यहाँ पे करेक्ट होगा क्योंकि मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश दोनों ने ही 20 फरवरी को अपना राज्य स्थापना दिवस मनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र समर्थित की एक रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? कौन सा स्थान दिया गया है भारत को? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा है। तो 77वां स्थान भारत को इसमें मिला है। ठीक है, अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं ये क्या है। तो यह इंडेक्स प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन से संबंधित है या उसको दर्शाती है। जो सेकंड ग्लोब फ्लोरोसेंट इंडेक्स है, इसमें भारत की कौन सी रैंक है, ये क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है। तो इसमें आपको पता होना चाहिए भारत की 131वीं रैंक है। ठीक है, ग्लोबल फ्लोरोसेंट इंडेक्स में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हमारा क्या, आ, कमेंट करके बता दीजिए आप सही से क्या पूछना चाहते हैं। ओके, देखिए आपस में बातचीत नहीं किया करें आप, जो भी आपको डाउट रहे वो डाउट आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे आराम से बता दें। आपस में बात करेंगे तो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं लिखा रही हूँ वो इम्पोर्टेंट पॉइंट आप नोट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, चलिए देखिए इसका क्या मतलब होता है। इसका मतलब होता है कि जो बच्चे हैं, बच्चों के स्वास्थ्य एवं खुशहाल जीवन के बारे में ये जो इंडेक्स है वो हमको बताती है। इसमें भारत को 131वीं रैंक मिली है। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 36, संयुक्त राष्ट्र समर्थित की एक रिपोर्ट में फ्लोरोसिंग इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो अभी मैंने बताया 131वां स्थान इसमें भारत को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर 37, चर्चा में रहे रितेश अग्रवाल इनमें से किस कंपनी के संस्थापक है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जो ओयो होटल्स है यानी ओयो रूम्स, इसके संस्थापक है रितेश अग्रवाल। जो हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट 2020 है उसके अनुसार रितेश अग्रवाल दुनिया के दूसरे सबसे युवा अरबपति बन गए हैं, दूसरे सबसे युवा अरबपति। ठीक है, तो 24 साल की उम्र में उनकी संपत्ति कितनी है? 1.1 बिलियन डॉलर। अपने आप में बहुत बड़ी बात है ये। ठीक है, तो ये भी आप नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? आप सभी को पता है, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, 28 February को मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। इसकी इंपॉर्टेंट बात क्या थी वो देखिए, मैंने आपके लिए नोट की है यहाँ पे। विज्ञान के प्रति जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से यह दिवस मनाया जाता है। यह दिन रमन प्रभाव की खोज की स्मृति में मनाया जाता है, जो सीवी रमन ने दिया था। इसी दिन सीवी रमन ने 1928 में रमन प्रभाव की खोज की थी। इस खोज में बहुत ही कम रुपए लगाकर उन्होंने इस खोज को पूरा जो है वो समझाया था, ठीक है। तो इसलिए इसकी स्मृति में इस दिन हम राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2020 की थीम क्या थी? थीम से क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं अब, तो थीम आपको याद रखनी है, विज्ञान में महिलाएं, ये इसकी थीम थी। आगे चलिए, इंद्रधनुष युद्धाभ्यास का संबंध किन दो देशों से है? तो भारत और यूके से इसका संबंध है। हाल ही में भारत और ब्रिटेन के बीच इंद्रधनुष युद्ध अभ्यास के पांचवें संस्करण का आयोजन किया गया था, ये भी आपको याद रखना है। तो देखिए, आज हमने 40 तक के जो हमारे Current affairs के 2020 February capsules हैं उसका पार्ट टू जो है, पार्ट टू जो है वो कवर कर लिया है। नेक्स्ट पार्ट हम हमारी नेक्स्ट क्लास में लेके आएंगे। तब तक आप बने रहें Taruna Publications के साथ। और अगर अभी तक आपने हमारा वीडियो जो है वो शेयर नहीं किया है, लाइक नहीं किया है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।